नमस्कार फैंट्स में नाम भवली उर्मा पेपर है करमे आपका स्वागत है आज देखने वाले हैं यहाँ पर यह सेकंड सेमिस्टर वालों के लिए हिस्ट्री का लेक्चर नमबर हो जाएगा 28 अगर आपने बाकी और नहीं देखें तो बिल्कुल आप देख सकते हो ठीक है यह हमारी साइट पर आपको प्लेटिस मिल जाएगी यहाँ पर इस बीडियो के डिसक्रेप्शन में भी आपको लिंक वहाँ पर मिल जाएगा साइट का ठीक है तो बहां जाके बिल्कुल आप देख सकते हो ठीक है तो बढ़ते हैं फटा पार क्योशन की और आज का जो क्यो करना है समीक्षा करना एक प्रकार से ठीक है या इस प्रकार से भी कुछन देखने को मिला है कि सिभाजी योद्धा और प्रिसासक का अद्बुत मिस्रर थे कैसे थे सिभाजी योद्धा तो थे ही और साथ में प्रिसासक के अद्बुत मिस्रर थे इस कथन की वेचना कीजिए तो ये दो प्रकास हैं आपके exam में question पूछा गया है, तो बात करते हैं इसके उत्तर की, तो सबसे पहले उत्तर डालते हैं आपको बताई है, उसके बाद एक box बनाते हैं, ठीक है, जिसमें सिवाजी के बारे में जो कुछ पता है, कि इनका जनम कहा हुआ था, सिविनोर में हुआ था, इनकी माता का नाम क्या था, इस पहला से जीजब आई, इनके पता का नाम क्या था, समबाजी भोसले, जो भी important important fact होते हैं, कि इनका राजबेशे कहा हुआ था, राएगर में हुआ था, है ना इनके दादा का नाम क्या था तो सारे के सारे क्या करते हैं हम यहाँ पर जो हमें कह सकते हैं कि सिबाजी समंद जो जो important होते हैं वहाँ यहाँ पर लिख देते हैं ठीक है तो बढ़ते हैं फटा-बट कोशन की उह उसके करें जिफ में अनेक प्रसंसणीय के लिपयाद कैसे ते Ace him को सफल से नायक से सिबाजी ने बादी ने ने आगा अम ततालीन का त्तिकालीन समाज के लोगों में एक नई राश्ट चितना के फिर्माण भूक दिये थे उन्होंने एक सुतंतर राज नहीं अभी यह कहां जा रहे हैं तुकि सबसे पहले मुगल आये थे वो उत्तर भात पर उन्हें सारा कि सारा अधिकार बना लिया था मगर जो औरंग जेव था वो कहाना चाहता था जो दच्छिड भारते उस पर दिकार करना चाहता था महराष्ट बगएरा बहुत सारे दर राज पढ़ जाते हैं इन पर पहले वया दिकार करना चाहता था मगर मुगलों का बहां तक अधिकार नहीं था ठीके तो बही हो जाता ह यह कहां पढ़ते हैं अपना महानलच निधायत किया जहां तक औरंग जेब ने कह सकते हैं औरंग जेब पहुंच गया था ठीक है अपना समरज के बिस्तार कर लिए था महरास्ट में तो यहां पर भई देखने को मिलता है कि अपना महानलच निधायत कर लिया था कि हम अपने जो हमारा कह सकते हैं महराष्ट है उसे क्या करेंगे सुतंत करेंगे सिभाजी की चरत्रिक विसेष्थाओं को निम्लिकित सीर्षक के अंत्रगत स्पष्ट किया जा सकता है तो कौन कौन सी चरत्रिक विसेष्थाओं हो जाती है वो हम यहाँ पर देखेंगे तो पहली देखने से जनता को बहुत राहत पराप्त हुई थी नितियों के संचाल में उन्होंने एक बुद्धीमान राजनितिग का परचय दिया था उनके बारे में डॉक्टर इस्वरी परसाद लिखते हैं कि सिबाजी उच्च कोटी के परसासा को राजनितिग थे उन्होंने अपनी बीरता अरो गुरो से स्वैम को विभूसीत किया था क्या क्या था उन्होंने अपने उच गृट के आउच्च बीड़ता और गुरों से विशुभीत किया था यहां पर कह सकते हैं यह बहुत अच्छे प्रसासनिक थे और राजनित की भी हो जाते हैं ठीक है तो बात करते हैं अगल ही कैससेते इनका चित्रजो था बहुत ही अच्छा था जैसे मधिकाल के इतिहास में सिभाजी ऐसे पृतंभारती हिंदू राजा थे जुननों ने मुगलों के बिरुद्ध एक ससत्य हिंदू राज की स्ताफना की थी सिभाजी के चरित्र में अपनी जाती की सुरक्ष्या लोगा तो difास्ट सबसे महां सेबा अपने विक्रे हुए देसवास्यों को जातियत पुर्दान करना था और अपनी सपलता दोर जाती के सम्मान और गौरब को बढना था यहाँ पर देख लेते हैं ठीक है हिंदू जाती के उद्धाड के रूप में आगे हम देखेंगे सिभाजी का चरित्र धर्म सहिडू समराट के तोर पर देखेंगे सिभाजी का यहाँ पर चरित्र ठीक है तो बात करते हैं पएद रिकाय सिभाजी धर्म के सजग प्रहरी और स इतिहासकार कौन? इतिहासकार खफी खाने लिखा है कि सिबाजी ने यह नियम बनाया था कि लूट के समय उसके सैनिक मस्जितों, कुरान और इस्तरियों को किसी भी प्रकार की हानी नहीं पहुँचाएंगे. कि क्या चीज? लूट के समय उनके सैनिक मस्जितों, कुरान और इस्तरियों की किसी भी प्रकार सेहानी नहीं पहुचाएंगे. इस प्रकार सासक एवं व्यक्ति दोनों रूप में सिबाजी का इतिहास के रूप में विस्तिश सिष्षान देखने को मिल जाता है. आगे बढ़ सिष्षित है. उन्होंने बहुत से युद्धों में अपनी छोटी सी छेन सेना के बल पर ही बहुत अबूत पूर बिजाएं प्राप्त कितनी सिबाजी एक महान बिजता थे जुन्होंने औरंग जेब जैसे सक्तिसाली सास को भी मानसिक रूप से बिचलित कर दिया था. क्य अगे बढ़ते हैं पर देखा है महान कूटनिति के रूप में कौन सिबाजी तो सिबाजी कूटनिती के आचार चाड़क के विश्णुगुप्त से कहते हैं ना चाड़क के विश्णुगुप्त भी नाम है उनका और एक नाम और है एक तो चाड़क हो गया एक विश्णु गुप्त है आगे दहानी आराय कोई बात नहीं अर्थसास लिखी है ना विश्नु गुप्त चाड़क आगी बात करते हैं सिवाजी कूटनिती के आचार चाड़क के सिसर कहे जा सकते हैं अपनी कूटनिती के बल पर ही उन्होंने मुगलों के दीगर काली ने संघर से किया था बीजापुर के सेनापती अफुजल खा का बद भी किया था जो बीजापुर के सेनापती हो जाते हैं अफुजल खा है ना उनका भी क्या कर देते हैं ये बद कर देते हैं औरंग जेबे के मामा आईसा खा जाता है उसको भी बहां से भगा दिया जाता है ठीक है पूरे से औ मिठाई फ़लो की टोकरियों से छिप कर ये वाग आते हैं कूटनिती पर आधारित इनकी छापा मार युद प्रडाली के काड़ी डॉक्टर स्मित ने ने पहाडी चूहा की संग्या दी है तो पहाडी चूहा कैसे कहा जाता है तो बह कहा जाता है सिबाजी के लिए किसके थे यह क्यूशन देखने को मिल जाता है ठीक है क्या दो सिभाजी थे वो एक लुटेरे थे तो आगे देखते हैं इसके बारे में डॉक्टर बिंसेंट स्मित ने किसने बिंसेंट इसमित के दोड़ा आधी कुछ इतिहासकारों का कहना है कि सिभाजी एक लुटेरे एबम डाक राज की आवस्षकता पूर्ती के लिए पडोसी राज्यों को कभी-कभी लूट लेते थे लेकिन ऐसा कारिपूर मानमता एवं पवित्रता के साथ करते थे इस संदर्म में बिनसेट स्मित का यह कथन भी तथ्य विहीन है कि सिवाजी डाकू थे या उनके द्वारा इस्थाप सम्रिट करना इस अंदर में उन्ने समकालीन मुगलों जैसी ही निती का पालन अबस्षे किया जादु-नाद सरकार के सब्दों में जादू नात सरकार हो जाते हैं उनके सब्दों में यहाँ पर देखने को मिलता है कि भारत के अंतिम हिंदू राश्ट निर्माता थे मुखर जी के सब्दों में मुगल समराज के जो उस समय अपनी कीर्थी और सम्रिद्धी के लिए उचितम सिकर पर पहुंच चुका था खुले बिरोध में हिंदू राज को स्थापत करना किसी तुच्छ पृतिभा का काम नहीं था यही बात हो जाती है उस समें मुगल समराज था उस समें हिंदू बिस्तार करना कोई इजी काम नहीं था बहुत ही कठिन काम था है ना तुच्छ पृतिभा का काम नहीं था बहुत ही उच्च काम था आगे बढ़ते हैं नेक्स बढ़ेंगे बस्तु सिबाजी भाज के महान सासक बा हिंदू स्वराज का संस्थापक थे सिबाजी ने हिंदों को राश्ट भावना से भरकर राजनिती चेतना जगाने का एक महात्वुड कार किया था जादू ना सरकार के अनु कारियों के मुल्यांकन करते हुए कौन कह रहीं है अब अब कहूँ रहे हैं अलफिन संटन कौन कह रहें एलफिन संटन कह रहे हैं ब्यक्ति ना कर सका भारत के इस अंतिम हिंदू राष्ट निर्माता के संबंद में यह कतन भी अपूर्ड उचित है कि सिवाजी हिंदू जाती के अंतिम रचनाकार कारे करने वाले योगे ब्यक्ति और सासक एवम राष्ट निर्माता थे तो बहुत ही इंपोर्टेंट क्योशन बन जाता ही है यह आपके एक्जाम में आने की पूरी की पूरी संबाब न हो जाती सिवाजी से आपके एक्जाम में एक क्योशन देखने को मिलेगा एक क्योशन 100% देखने को मिलेगा तो फेंस यहाँ पर हमारा 28 क्योशन कंप्लीट होता है अगर किस किसी को नोट्स आहिए तो कहां से नालूड करेगा हमारी साइट www.paperhacker.in से आप नोट्स नालूड कर सकते हो और अधरबाई जो पट्टी पे आपको साइट चल लए हमाई